Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot 786। कैसे हैं आप लोग? आई होप खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, आज हम देखेंगे कि जो आपके पार्टनर हैं उनकी current feeling क्या है, वो क्या सोच रहे हैं, क्या चल रहा है उनके माइंड में। ओके, तो चलिए, जनरल रीडिंग है, clactive रीडिंग है, जितना रेजोनेट करे उतना रख लीजिएगा, बाकी को स्किप कर दीजिए। यहाँ से है eight of diamond. Please universe guide करें मेरे जो प्यारे प्यारे व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर की फीलिंग्स क्या है। ओके ओके, चलिए देख लेते हैं क्या निकला है। Ace of clubs, five of spade, jack of diamond, king of diamond, Taurus, Virgo, Capricorn heavy है डियर, और यहाँ से नाइन ऑफ क्लब्स। ओके, तो कार्ड्स आपको दिख रहे होंगे। चलिए सेट कर देते हैं। चलिए अदर डेक से भी देख लेते हैं, टैरो से, कि क्या है आपके पार्टनर की फीलिंग्स। ओके, तो क्या चल रहा है आपके पार्टनर की फीलिंग्स में? जस्टिस, द लवर्स, और क्या है? प्लीज यूनिवर्स गाइड करें मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स जो हैं उनके पार्टनर की लाइफ में क्या चल रहा है, क्या सिचुएशन है, तो प्लीज़ यूनिवर्स गाइड करें। मैजिशियन का कार्ड निकला है dear, two of pentacles, hmm, four of swords. खुश हो जाइए, अच्छे कार्ड्स निकल रहे हैं डियर। आपके जो पार्टनर हैं उनकी फीलिंग्स को देखा जाए तो दिल दिमाग में बहुत ज़्यादा चीज़ें चल रही है, कहीं ना कहीं जगलिंग करते हुए दिख रहे हैं आपके पार्टनर, है ना। ये पर्सन अपना सारा फोकस अभी फाइनेंस पर लगा रहे हैं, क्योंकि देखिए टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन कितना हैवी निकला है। यहाँ से है ten of swords, three of cup, third party situation है, and five of cups. Okay, तो कार्ड्स आप लोगों को दिख रहे हैं। ओके, चलिए चलिए कार्ड्स आपको दिख रहे हैं डियर। और बॉटम की एनर्जी देख लीजिए, पेज ऑफ सोर्ड्स, और यहाँ से है three of swords. Okay dear, तो बॉटम की एनर्जी जो है वो थर्ड पार्टी सिचुएशन को दर्शा रही है आप लोगों के बीच में, काफ़ी लोगों के बीच में ऐसा लग रहा है थर्ड पार्टी सिचुएशन है। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर जो कार्ड्स हैं मैं बता देती हूँ कि टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन। तो डियर बहुत ज़्यादा है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, तो उसके लिए साइन बता देती हूँ। वृषभ, कन्या, मकर राशि, ठीक है, और एरीज, लियो, सेजिटेरियस, तो मेष, सिंह, धनु राशि है, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि है। और डियर यहाँ से कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। तो मैंने आपको बता दिया कि सारे साइन आए हैं। वैसे ये रीडिंग ऑल साइन के लिए है, साइन मायने नहीं रखते हैं। अगर रीडिंग आपसे रेजोनेट होती है, एनर्जी आपसे मैच होती है, तो ये रीडिंग हंड्रेड परसेंट आपके लिए है। कार्ड से पॉसिबिलिटी बताते हैं, असली डेस्टिनेशन क्या है वो सिर्फ डिवाइन को पता है। ओके डियर, तो यहाँ पर ये पर्सन अपना सारा फोकस इस समय अपने फाइनेंस पर लगा रहे हैं। पूरा जितना फोकस है ना डियर आपके पर्सन का कैरियर पर लगाते दिख रहे हैं, इसलिए आपसे बात नहीं हो रही है। काफ़ी लोगों के बीच में ऐसा लग रहा है बातचीत बंद है, नो कांटेक्ट चल रहा है। और कुछ लोगों के बीच में बहुत टाइम हो गया है, लॉन्ग डिस्टेंस हो गया है, आप लोगों के बीच में बहुत सारी दूरियां आ गई है। क्यों दूरियां आ गई है? ये पर्सन अभी पूरा फोकस अपने काम पर, अपने ऊपर ध्यान दे रहे हैं, तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा वर्कहोलिक हो गए हैं आपके पर्सन और ये अपना पूरा फोकस जो है अपने काम पर लगा रहे हैं। आपसे इस कारण बात नहीं हो पा रही है, नो कांटेक्ट सिचुएशन दिख रही है। काम के कारण आप लोगों के बीच में काफ़ी दूरियां आ गई है, है ना। आप लोग काफ़ी टाइम से मिले भी नहीं हैं, बहुत लोग यहाँ पर समय हो गया है बहुत लोगों को मिले हुए और बहुत समय बीत चुका है जब आप मिले थे, लेकिन अभी आपके दिल में इच्छा है कि आप मिलें और आपके पर्सन भी चाहते हैं कि वो आपसे मिले। पर डियर यहाँ पर ऐसा दिख रहा है कि अभी इनके ऊपर बहुत सारा बर्डन है, कहीं ना कहीं ये पर्सन जो है अपने काम को लेकर बहुत सीरियस हैं। आप लोगों के बीच में कुछ फिजिकली डिस्टेंस भी आ गया है डियर। बहुत लोगों का मुझे ऐसा दिख रहा है जो हस्बैंड वाइफ हैं या जो भी देख रहा है, तो डियर फिजिकली डिस्टेंस भी आप लोगों के बीच में बहुत आया है और इमोशनली भी बहुत मिस कर रहे हैं आपके पर्सन, आपसे दूर हो गए हैं। इमोशनली भी ये पर्सन आपसे बहुत दूर हो गए हैं, आपको मिस तो बहुत कर रहे हैं डियर। आप दोनों कहीं एक जगह पर साथ में वर्क करते हैं, शायद आप लोगों में से कोई हो सकता है जो एक साथ वर्क करते हैं, एक साथ ऑफिस जाते हैं, एक साथ घर आते हैं, इस तरह का आप लोगों का रिलेशनशिप दिख रहा है। और यहाँ से सबसे पहला कार्ड जो दिख रहा है कि जस्टिस था, तो डियर जस्टिस का कार्ड यही बता रहा है ये पर्सन लीगल केस में फंसे हैं, कहीं ना कहीं इनकी लाइफ में कोई ना कोई ऐसा लीगल केस चल रहा है या फिर कोई डिवोर्स केस हो सकता है, कुछ ना कुछ तो लड़ाई झगड़ा या कोई केस या कोई लीगल इशू इनकी लाइफ में है जिसमें आपके पर्सन जगलिंग करते दिख रहे हैं, फंसे हुए हैं और ये उससे बाहर निकलना चाह रहे हैं। जो भी सिचुएशन चल रही है ना, वहाँ लीगल सिचुएशन तो हंड्रेड परसेंट है। हो सकता है कि ये किसी थर्ड पार्टी के साथ में है या फिर थर्ड पार्टी ने इनके ऊपर कोई केस करा है या फिर कुछ तो हो सकता है कोई केस में फंसे हैं आपके पर्सन या आपने इन पर कोई केस किया है। हो सकता है कि ये पर्सन आपको चीट कर कर कहीं चले गए थे तो आप इनको डिवोर्स देना चाहते हैं, कुछ भी सिचुएशन हो सकती है।
ठीक है, इनकी लाइफ में बहुत सी प्रॉब्लम चल रही है, सब जगह फाइट चल रही है डियर, बहुत ज़्यादा फाइट चल रही है, बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हैं आपके जो पर्सन हैं। कहीं ना कहीं इनको ऐसा लग रहा है कि इनकी लाइफ जो है प्रॉब्लम से भरी हुई है, इनकी लाइफ में एक ना एक प्रॉब्लम आती जा रही है। इसके कारण आप दोनों में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है और आप दोनों में कहा सुनी भी होती है। प्रॉब्लम सॉल्व करना चाहते हैं आपके जो पर्सन है डियर, प्रॉब्लम सॉल्व करना चाहते हैं। यहाँ से लवर्स का कार्ड है, तो लवर्स का कार्ड यही बता रहा है कि आपके पर्सन आपको अपना हार्ट मानते हैं। उनको ऐसा फील होता है कि आप दोनों के बीच का जो रिश्ता है कहीं ना कहीं सोलमेट वाला कनेक्शन है। आपके पार्टनर आपको अपना अदर हाफ मानते हैं डियर। इनको ऐसा लगता है कि आप इनकी सोल से जुड़े हुए हैं, आप दोनों की जो सोल है ना कहीं ना कहीं एक दूसरे से बहुत ज़्यादा कनेक्ट है। ये पर्सन को ऐसा फील होता है। आपके लिए बहुत ज़्यादा ट्रू लव फील करते हैं। आप दोनों एक ऐसे बंधन में बंधे हैं कि जहाँ से कोई आपको जुदा नहीं कर सकता। आपके पर्सन को ये फील होता है। ये आपको अपना बनाना चाहते हैं, इनकी इच्छा है, इनके मेरे को ऐसा लग रहा है कि आपके जो पर्सन है कहीं ना कहीं बहुत इम्पोर्टेंट जगह पर आपको रखते हैं, बहुत ज़्यादा डिज़ायर रखते हैं आपके लिए, बहुत कुछ मतलब हैप्पीनेस मानते हैं आपको अपनी ज़िंदगी का। अगर आप इनकी लाइफ में ना होना तो ये पर्सन जो है सैड रहते हैं डियर। ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन जो हैं आपको अपने दिल का टुकड़ा मानते हैं, बहुत ट्रू लव करते हैं डियर, और उन्हें भी फील होता है कि आप भी उनसे ट्रू लव करते हैं। मैजिशियन का कार्ड है, अभी ये पर्सन मैनिफेस्ट कर रहे हैं आपको लेकर, आपके साथ में शादी चाहते हैं डियर, क्योंकि यहाँ से फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड निकला है। फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड यही बता रहा है कि ये पर्सन जो है मैनिफेस्टेशन करते दिख रहे हैं, कुछ ना कुछ सेलिब्रेशन चाहते हैं। ये चाहते हैं कि आप इनकी लाइफ में आ जाए और ये सेलिब्रेट कर पाए। तो दिख रहा है कि इनका जो मैनिफेस्टेशन है शादी को लेकर है, आपको पाने को लेकर है, कहीं ना कहीं आपके साथ में जस्टिस करने को लेकर है। अगर ये पर्सन ने कुछ गलत किया था आपके साथ में पास्ट में या आपको जस्टिस नहीं दिया था, तो ये पर्सन के दिल में है कि ये आपको जस्टिस दे, कुछ अच्छा मिरेकल हो जाए। ये पर्सन चाहते हैं कि अब इनकी लाइफ में कुछ ना कुछ मिरेकल हो जाए, लेकिन यहाँ से कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हुई है। टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। आपके पर्सन जो हैं इस रिश्ते में बैलेंस बनाना चाहते हैं डियर, पर बैलेंस बना नहीं पा रहे हैं। एक तरफ काम है तो एक तरफ क्या हो रहा है, एक तरफ आप हैं मेरे व्यूवर्स, एक तरफ आप हैं और एक तरफ इनका काम है। तो ये दोनों तरफ बैलेंस बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह से दोनों तरफ मैं बैलेंस बना लूँ, मैं अपने पार्टनर को भी टाइम दे पाऊँ, मैं अपने काम को भी टाइम दे पाऊँ, ताकि मुझे आगे फाइनेंशियल की कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ये पर्सन जो है आपको लेके सीरियस भी हैं बहुत ज़्यादा और आगे बढ़ना भी चाहते हैं डियर, लेकिन अभी राइट टाइम नहीं है, तो ये कहीं ना कहीं जगलिंग करते दिख रहे हैं, फंसे हुए हैं डियर, है ना।
इनकी लाइफ में बैलेंस नहीं है डियर। एक तरफ काम है, एक तरफ आप हैं, दो तरफ फंसे हुए हैं, दो तरफ की सिचुएशन दिख रही है। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी उठा नहीं पा रहे हैं अभी ये, आपका ख्याल रखना है ना, ये सब चीज़ें ये नहीं कर पा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं जगलिंग चल रही है इनके दिल में, दिमाग में, सोचते हुए दिख रहे हैं। यहाँ से देखिए फोर ऑफ वॉन्ड है, आपके पर्सन आपसे शादी चाहते हैं, विक्ट्री चाहते हैं, इन्हें आपको पाना है किसी भी तरह से। आपके जो पर्सन है आपके साथ में शादी चाहते हैं, इनको ऐसा लगता है कि आपसे अच्छा कोई और इन्हें नहीं मिल सकता है ना। देखिए आपके पर्सन आपको पाना चाहते हैं, आपके पास आना चाहते हैं। बहुत ज़्यादा एनर्जी मुझे लग रही है, काफ़ी लोगों को कमिटमेंट मिल सकता है। अगर ये पर्सन आपसे दूर गए थे तो मैं बता दूं कि ये मैरिज का कोई ना कोई कमिटमेंट आपको ज़रूर देने वाले हैं। डियर यहाँ से हमारे पास में है टेन ऑफ सोर्ड्स। तो ये जिस भी सिचुएशन में फंसे हैं ना आपके पर्सन, चाहे आपके बीच में थर्ड पार्टी ही क्यों ना हो, यहाँ से देखिए थ्री ऑफ कप्स है। तो अगर ये person three of sword, three of cups की एनर्जी है और यहाँ से थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, तो डियर ये क्लियर दिख रहा है कि अगर ये पर्सन कहीं फंसे हुए हैं तो डियर ये पर्सन वहाँ से निकलेंगे और वहाँ से निकल कर आपकी तरफ कदम बढ़ाना चाहते हैं और आपके लिए एक्शन लेना चाहते हैं, ये आपके पास आना चाहते हैं आपके पर्सन। काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि मेरा पर्सन कब आएगा, तो डियर यहाँ से रीडिंग से निकला है कि आपके पर्सन जो हैं आपकी तरफ आना चाह रहे हैं, चाहे वो थर्ड पार्टी में हो या जिस भी सिचुएशन में हो डियर, आपकी कोई सी भी सिचुएशन चल रही हो, पर ये पर्सन, जिस भी पर्सन को आप सोच कर यहाँ पर रीडिंग देख रहे हैं, वो पर्सन आपकी तरफ आना चाहता है, क्योंकि उनके दिल में है आपके लिए बहुत सारे फीलिंग्स, तो नहीं बोलूँगी, पर वो आपकी तरफ आना चाहता है। पता नहीं इनका मकसद क्या है, पर आना तो है, ठीक है। एंड करना चाहते हैं जो भी सिचुएशन है, चाहे थर्ड पार्टी हो, फैमिली इशू हो, उससे बाहर निकलेंगे। चाहे कितना भी दर्द क्यों ना सहना पड़े इस इंसान को, कितनी भी तकलीफ क्यों ना सहनी पड़े, पर ये क्लियर करेंगे और बाहर आएंगे डियर। हंड्रेड परसेंट ऐसा लग रहा है कि अब आपके पर्सन जो हैं कहीं ना कहीं अपने काम से थोड़ा सा अपना दिल हटाते हुए दिख रहे हैं और ये अब आपकी तरफ फोकस करने वाले हैं। तो वर्कोहोलिक तो हो गए हैं, लेकिन अब ये एक प्यारे लवर्स बनने वाले हैं, आपको बार बार स्पाई करने वाले हैं, आपको बार बार देखने वाले हैं डियर। जो भी सिचुएशन है ना उसका एंड करना करना चाहते हैं, ठीक है। थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है, आपके बीच में थर्ड पार्टी जो सिचुएशन है ये उससे बाहर निकलना चाहते हैं, अब ये अलग होना चाहते हैं। क्लियर दिख रहा है कि आपके जो पर्सन हैं थर्ड पार्टी से अलग होना चाहते हैं, अब वो थर्ड पार्टी के साथ में नहीं रहना चाहते हैं।
देखिए यहाँ से है फाइव ऑफ कप्स, तो फाइव ऑफ कप्स यही बता रहा है उनके काम में प्रॉब्लम है डियर, कहीं ना कहीं रुकावटें हैं, तो ये पर्सन उन्हें बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए सैड है। इनको देखिए ऊपर जो कप है, दो कप वो नहीं दिख रहे हैं, जो कप गिर गए हैं उन पर ध्यान है। तो कहीं ना कहीं जो दो कप बचे हैं आपके पर्सन उस पर ध्यान ही नहीं दे रहे हैं, जो गिर चुके हैं उन पर पूरा फोकस लगा रहे हैं। तो ज़रूरत है कि आगे बढ़े, तब जाके तो उनकी लाइफ में कुछ खुशियाँ आ पाएगी। देखिए आपके पर्सन जो हैं, मुझे यहाँ से ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन जो है जिस भी सिचुएशन में है रुक से गए हैं, रुक से गए हैं ये पर्सन, उसमें आगे बढ़ना चाहते हैं, आपकी तरफ आना चाहते हैं, स्टक है जिस भी सिचुएशन में है ना, फंस गए हैं, वहां से निकलना चाह रहे हैं। हो सकता है आपके पर्सन थर्ड मैरिड, थर्ड पर, थर्ड पार्टी के साथ में मैरिड हो और आप अनमैरिड हो और ये छोड़ नहीं पा रहे हैं थर्ड पार्टी को, लेकिन इनका मन है कि ये आपकी तरफ आए। या फिर सिचुएशन उल्टी हो सकती है कि आप अनमैरिड हो, नहीं आप मैरिड हो और ये पर्सन अनमैरिड है। तो सिचुएशन अपने हिसाब से आप मैच कर लीजिए, पर क्लियर तरीके से दिख रहा है कि शादी का कोई मैटर था और वो सॉल्व होते दिख रहा है और ये पर्सन आपके पास में आ सकती है। ठीक है, आपके पर्सन को आपसे ट्रू लव है, आपको मिस बहुत कर रहे हैं डियर, आपके पर्सन आपसे बात नहीं कर रहे हैं, क्लियर दिख रहा है कि आपके पर्सन जो हैं आपसे बात नहीं कर रहे हैं। सॉरी, कुछ मजबूरियां हैं, तो हो सकता है कि ये पर्सन जो है कहीं ना कहीं आपको अपनी मजबूरियां बताएंगे डियर, सब कुछ सही कर दूंगा। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन अब अपनी लाइफ में सब कुछ सही करेंगे। आपके पर्सन की फीलिंग्स बिल्कुल ट्रू है डियर आपके लिए, है ना। यहाँ से पेज ऑफ सोर्ड्स था, यहाँ से थ्री ऑफ सोर्ड्स, तो जो भी थर्ड पार्टी है उसका एंड होने वाला है। थर्ड पार्टी का एंड मुझे यहाँ पर क्लियर तरीके से दिख रहा है कि थर्ड पार्टी जो भी थी उसका अब एंड होने वाला है। चलिए कुछ मैसेज देख लेते हैं, क्या मैसेजेस आते हैं। ओके, इतने सारे, नो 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 नो, चलिए इतने ले लेते हैं कि आपके पर्सन की तरफ से आपके लिए क्या मैसेजेस हैं। लवर्स, तो डियर यहाँ से भी लवर्स का कार्ड निकला था और यहाँ से भी लवर्स का कार्ड निकला है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन जो है कहीं ना कहीं आप दोनों का रिश्ता जो है ट्विन फ्लेम वाला फील करते हैं डियर। तो अब ये बहुत ज़्यादा आपको इंपॉर्टेंट देने वाले हैं अपनी लाइफ में। जो भी ब्लॉक था आप लोगों के बीच में, जो दूरियां आ गई थी, जो ब्लॉकेजेस थे, तो ये पर्सन जो है उनको हटाएंगे। जो भी इन, आ, इनके बीच में रुकावटें थी, किसी भी तरह से उन चीज़ों से बाहर निकलेंगे और डियर न्यू बिगनिंग करेंगे। तो ये देखिए यहाँ से न्यू बिगनिंग निकला है और जो भी प्रॉब्लम चल रही है इनकी लाइफ में, ये उन सब चीज़ों से बाहर निकलेंगे। बेटर करना चाह रहे हैं, कुछ अच्छा करना चाह रहे हैं। आपके जो पर्सन है ना, कुछ ना कुछ बेटर करना चाह रहे हैं। इनको होप है थॉट्स, इनके थॉट्स चेंज हुए हैं डियर, हंड्रेड परसेंट इनके थॉट्स जो थे कहीं ना कहीं बदले हैं आपको लेकर। कोई डेट निकली है one five four six seven eleven eighteen twenty twenty one twenty four twenty five thirty thirty one twenty six. तो ये डेट्स कुछ खास हो सकती है आपके लिए या आपके पार्टनर से रिलेटेड हो सकती है। गुड न्यूज़, तो डियर गुड न्यूज़ आप लोगों को मिलने वाली है बहुत जल्द। आपकी लाइफ में न्यू बिगनिंग होने वाली है। बहुत से लोगों का मुझे ऐसा लग रहा है रीयूनियन होने वाला है, ठीक है। आप लोग मिलेंगे अपने पार्टनर से। आपके पर्सन जो हैं आपको बहुत ज़्यादा स्पेशल डियर, इतना स्पेशल मानते हैं कि इनका दिल जो है बार बार धड़कता है तो आप ही की आवाज़ निकलती है। ये पर्सन इस तरह से आपको बताना चाहते हैं कि यार आप मेरे लिए परफेक्ट हो। तो देखिए क्या कार्ड निकला है, आपको परफेक्ट मानते हैं। कहीं ना कहीं आपके पर्सन जो हैं आपको बहुत ज़्यादा परफेक्ट मानते हैं। उनको फील होता है कि आप जो है मेरे व्यूअर्स वो बहुत ही अच्छे हैं, बहुत ही गुड लुकिंग है, बहुत ही काइंड हार्टेड हैं। तो डियर आपके पास में दिल है और उस दिल में आपका ये पर्सन कहीं ना कहीं आज भी रहता है, ठीक है। तो इक्वल गिव एंड टेक, तो यहाँ पर आपके पार्टनर जो हैं वो इक्वल गिव एंड टेक चाहते हैं, चाहे जो भी सिचुएशन चल रही हो, चाहे पार्टनर से बात हो रही हो या नहीं हो रही हो। तो आई होप आपको इस रीडिंग से कुछ ना कुछ गाइडेंस मिला होगा। और मेरी यूनिवर्स से प्रे है कि यूनिवर्स मेरे व्यूवर्स की ज़िंदगी में बहुत जल्द ये अच्छे दिन आ जाएं किसी तरह से और उनकी लाइफ भी हैप्पीनेस से भर जाए, ठीक है। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Bye bye.